रहमान जहीं, वेलकम तो माई जेनल, केमिस्थी इटा अनलाइन स्टिरिक नमबर, स्टिरिक नमबर बराबर होता है, नमबर आप सिग्मा बान का, और सिग्मा बान के साथ हम जिसको जोड़ दे, लोन पेर एलेक्ट्रॉन को, तो नमबर आप सिग्मा बान और लोन पेर को जोड़ के स्टिरिक नमबर निकाले तो हैबिडाजिशन आएगा, अगर मान ले स्टीरिक नंबर हमारे पास क्या गया फोर तो यह किसकी रहोगा इसपी के लिए अगर तरी आ गया तो एसपी टू के लिए और अगर टू आ गया तो एसपी है बैडाजीशन के लिए होगा अब कुछिशन को सॉल्ट करते हैं इस कंबाउंड में हम लोगो बोलत होते हो तो हमेशा expanded form में लेखते हो तो कार्बन डबल बान कार्बन बान कार्बन डबल बान कार्बन मैंने इसके लिए निक्वा दिया अब इसके पास दो हाइडोजन है इसके पास पी हाइडोजन और इसके साथ दो हाइडोजन अब देखो बैटा कारबन नंबर वन इसके के पास कितने सिग्मा बान है तो 1 2 यह 3 तो 3 के लिए क्या होगा बैटा SP2 अब इसके लिए क्या है 123 इसके लिए क्या होगा SP2 इसकी स्टीरिक नमबर 123 SP2 और यह जो लास्वन हमारे बाद है 123 यह SP2 तो कि आपको मैं पिछली वैडियो में बता चुका हूँ कि 5 bond is not including in habitization तो तो एक correct answer is option C आल carbon जो हमारे बाद होते है सारे SP2 habitization कराते है अब question second को solve करते है question second में यह पूचा है कि इनमें हमारे पास कौन सा compound है जिसमें SP2 hybrid orbital उन्हेंने SP hybrid orbital के साथ वो लेब किया है तो चलो देखो बेटा सी triple bond C bond H नो देखो बेटा इस carbon के पास कितने sigma bond बना चुका है दो तो इसका steric number SP और इस carbon का क्या है 2 sigma bond तो SP तो गलत हो गया तो option A is wrong option B को देखो CH2 double bond CH2 तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो carbon ने 3 sigma bond बनाई है 3 तो इसके लिए स्टीरिक नंबर क्या हुआ 3 SP2 और इसके लिए भी क्या है SP2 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 this is also wrong अगर हम तीसरे question को देखते तीसरे option को तो C यह 2 hydrogen इसके साथ connected है double bond carbon के साथ double bond carbon और 2 hydrogen यह भी connected है तो अगर देखा जाए तो यह 3 sigma bond हो गए स्टीरिक नंबर इसका क्या हो गए बैटा 3 SP2 यह 2 sigma bond है तो इसके लिए स्टीरिक नंबर 1,2,3 तो यह हमारे पास क्या हो गए बैटा यह SP2 हैबडाजिशन तो और correct answer is what SP2 SP hybrid orbital इस option ही में पाए जाता है अगर D option को भी देखते हैं हम D option को भी solve करते हैं कि D option में क्या आता है अगर D option में देखा जाए तो हमारे पास carbon के साथ 2 hydrogen है double bond carbon के साथ एक hydrogen इसके साथ connected है एक carbon और 3 hydrogen connected है तो देख दो बैटा इसका स्टीरिक नंबर क्या है इसके सिग्मा 1 1 2 3 4 तो 4 है स्टीरिक नंबर 4 हो गया तो SP3 hybridization एक दो तीन इसके लिए क्या होगा बैटा SP2 और इसके लिए 1 2 3 3 सिग्मा 1 तो SP2 इसका hybridization होगा तो यह भी नहीं हो सकता तो option C is the correct answer अब हम तीसरी equation को solve करते हैं कि acidic acid दिया है इनमें बोलते है कि कौन कौन से hybridization पाई जाते है तो देखो बैटा इस carbon के साथ 3 hydrogen connected है यह carbon carbon के साथ जोड़ा है single bond है double bond oxygen के साथ वो single bond H के साथ अब देखो यहाँ पर अगर हम देख थे तो oxygen के पास दो दो लोन पियर इसके पास हुआ SP3 इसे उन्हें 3 sigma bond बना रखे है 1,2,3 तो 3 के लिए क्या होगा बैटा SP2 oxygen ने 2 sigma bond बना रखे है और 2 इसके पास लोन पियर है तो steric number इसका 4 हो गया तो hybridization SP3 और इस oxygen को देखो दो लोन पियर और वे एक सिगमा बान तो 3 होगा steric number तो hybridization SP2 तो और correct answer is SP3 SP2 option D एक बात नोट करा दीजिए कि यहां पर कुछ लोग यह कहते है कि acidic acid में अगर हम लोग carbon double bond oxygen को देखे तो यह वाला और यह वाला दोनों की hybridization जो होती है वो similar होती है पर यह बात ध्यान से ध्यान में रखती जिए कि दोनों जो हमारे पास है दोनों का hybridization अलग है क्योंकि क पर हमारे पास जो oxygen की loan pair है यह क्या करते है यह resonance में participate करते है तो जो loan pair resonance का हिस्सा होता है उनको hybridization में count नहीं करते पर वो बहुत ही ज्यादा minor contributor है इसने minor contributor को reject करते है और दोनों oxygen की hybridization कौन कौन से हमारे पास आ गए एक का आ जाता है sp3 और दोसने का आ जाता है sp2 because the minor contributor structure उसको नेगला की जाता है तो उमीद है आपको वीडियो अच्छे लगी होगी thank you for watching my video channel को subscribe करना ना भोजे अल्ला हाफिस